Ayodhya के राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र में आप तीन चीज के जरिए पहुंच सकते हैं, हवाई जहाज के जरिए, ट्रेन के जरिए और बस के जरिए। अब हम और हमारे सहयोगी तनिष्क आपको बताएंगे कि Bus Stand, airport और Railway Station से आप कैसे जन्मभूमि क्षेत्र पहुंच सकते हैं। 240 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुआ ये नया Ayodhya धाम Railway Station है और यहाँ पर दिल्ली से Ayodhya धाम 25 ट्रेनें चलती हैं और महानगरों को अगर मिला लिया जाए तो कुल 70 ट्रेनें Ayodhya धाम Railway Station पर रुकती हैं। तो अगर आप ट्रेन से आते हैं तो Ayodhya धाम आप उतरिए और फिर यहाँ से राम जन्मभूमि की दूरी मुश्किल से 1 किलोमीटर है। तो अगर आपके पास में ज़्यादा सामान नहीं है तो आप पैदल भी जा सकते हैं और अगर आपके पास में ज़्यादा सामान है तो आप ई रिक्शा या फिर इलेक्ट्रॉनिक बसें भी चलती हैं। इलेक्ट्रॉनिक बसों में 10 रुपये का महज आपको टिकट लेना पड़ेगा और आप राम जन्मभूमि परिसर तक पहुंच सकते हैं। लेकिन आइए हम आपको दिखाते हैं पैदल किस तरीके से आप राम जन्मभूमि परिसर पहुंच सकते हैं। Ayodhya धाम Railway Station पर अगर आप उतरिए तो इस तरीके के बहुत सारे ई रिक्शा आपको मिलेंगे। 10 रुपये देकर आप राम जन्मभूमि परिसर तक इस ई रिक्शा से आप पहुंच सकते हैं। और अगर आपको ई रिक्शा नहीं मिला तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पैदल भी राम जन्मभूमि परिसर तक पहुंच सकते हैं। आइए चल के दिखाते हैं आपको। Ayodhya धाम Railway Station उतरने के बाद हम पैदल महज 12 मिनट में राम मार्ग से होते हुए राम पथ पर पहुंच चुके हैं और यहीं पर मेरे ठीक पीछे राम जन्मभूमि परिसर है। Ram mandir को देश दुनिया से जोड़ने के लिए Ayodhya का एयरपोर्ट 1450 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया और अगर आप दिल्ली, मुंबई और अहमदाबाद से Ayodhya आ रहे हों तो हवाई जहाज आपके लिए एक अच्छा साधन रहेगा। आप Ayodhya एयरपोर्ट पर उतरकर या तो यहाँ से ई रिक्शा लेकर आप राम जन्मभूमि तक जा सकते हो, उसका किराया 50 रुपये पड़ेगा, और या इस तरीके की जो प्राइवेट टैक्सी है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, 500 से 700 रुपया इसका किराया है। चलो, एयरपोर्ट से निकलते ही राष्ट्रीय राजमार्ग 27 से होते हुए अब हम टेढ़ी पुलिया के फ्लाईओवर पर पहुंच चुके हैं और अब हम यहां से देखते हैं कि और कितना वक्त लगेगा। तो हम Ayodhya के एयरपोर्ट से राम जन्मभूमि तक पहुंच चुके हैं और पहुंचने में हमें तकरीबन 24 मिनट का वक्त लगा है और 12 किलोमीटर का सफ़र हमने तय किया। आप इसके अलावा अगर आपके पास में खुद की गाड़ी है तो Ayodhya से सारे महानगरों की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, आप अपनी गाड़ी से भी आ सकते हैं।
Ayodhya आने के कई तरीके हैं। लोग एयरपोर्ट से आ रहे हैं फ्लाइट के जरिए, लोग Railway Station से आ रहे हैं और लोग बस पकड़कर बस स्टॉप से भी आ रहे हैं। मगर यहाँ बस स्टॉप पर पहुँचने के बाद जहाँ पर मैं अभी मौजूद हूँ, वहाँ से अंदर राम जन्मभूमि तक कैसे जाया जाए, आइए हम आपको दिखाते हैं। Ayodhya बस स्टेशन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे इलेक्ट्रिक ऑटो हैं जो आपको ले जाते हैं अंदर Ayodhya के राम जन्मभूमि परिसर के पास। ये इलेक्ट्रिक ऑटोज जो हैं लगभग 25 इलेक्ट्रिक ऑटोज हैं यहाँ पे कंपनी द्वारा, और जिन्हें 13 महिलाएं और 12 पुरुष चलाते हैं। ये उनका चार्जिंग स्टेशन है Ayodhya बस स्टेशन के पास। मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ से अभी Ayodhya बस स्टेशन से लगभग 5-6 किलोमीटर जो है जन्मभूमि पथ है। यहाँ से लगभग अगर आप देखेंगे तो 18 मिनट का रास्ता पड़ता है, 18 मिनट का रास्ता पड़ता है जन्मभूमि पथ के लिए। अगर आप गाड़ी से जाएं तो 6 किलोमीटर लगभग पड़ता है 18 मिनट का रास्ता, और अगर आप पैदल यहाँ से निकलें तो आपको लगभग 4.5 किलोमीटर चलना पड़ेगा, जिसके लिए आपको लगभग 1 घंटे की वॉक हो जाएगी। लेकिन इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि कई सारे श्रद्धालु दूर दूर शहरों से पैदल चलते हुए आ रहे हैं और यहाँ से पैदल चलते हुए वो राम जन्मभूमि तक जा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, ये बर्तन बाजार से उधर ये भी जाएगी।
हम लोग बस स्टेशन से निकल चुके हैं और अगर मैं आपको दूरी दिखाऊं तो लगभग यहाँ से 6 किलोमीटर, 5.5 किलोमीटर से 6 किलोमीटर के बीच की दूरी है और 20 मिनट का रास्ता है जो हम लोग ऑटो से कवर करने वाले हैं यहाँ पे, इलेक्ट्रिक ऑटो से। और अब हमारा सफ़र यहाँ पर शुरू हो चुका है। रास्ते में बात करेंगे कितनी सवारियाँ बिठा लेती हैं आप एक दिन में?
भैया 3 सवारी बैठाते हैं।
अच्छा, नहीं, एक समय पर 3 सवारी ना?
हाँ जी।
लेकिन वैसे पूरे दिन में कितनी सवारियाँ हो जाती हैं?
दिन का तो कोई गिनती नहीं है, कम से कम 8-9 चक्कर लग जाते हैं।
तो अब हम पहुंच चुके हैं Ram mandir के एंट्रेंस के ऊपर। यहीं से जो है रास्ता Ram mandir की ओर जाता है। यहाँ पे सारे श्रद्धालु जो है Ram mandir की ओर जा रहे हैं। लगभग हमको आधा घंटा लगा, थोड़ा सा पैदल भी चलना पड़ा, लेकिन हम लोग इलेक्ट्रिक ऑटो से 30 रुपये की एक सवारी, दोनों सवारी मैं और मेरे कैमरा पर्सन 60 रुपये, और अगर पूरा ऑटो लेना है तो 150 रुपये लेकर लगभग यहाँ पर हम लोग पहुँच गए हैं। काफ़ी भारी पुलिस तैनाती है, श्रद्धालुओं का आना जाना लगा हुआ है और अब यहाँ से जो है Ram mandir की ओर जाया जाएगा। अपने सहयोगी रवि रंजन शुक्ला, वीरेंद्र सैनी और सचिन गुप्ता के साथ Tanishq Punjabi, NDTV।